नमस्कार दोस्तों, Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma की प्रेस कॉन्फ्रेंस हाल ही में Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma ने कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने राज्य में Hindu-Muslim तनाव, जनसांख्यिकीय परिवर्तन और कानून व्यवस्था की स्थिति जैसे मुद्दों पर अपने विचार रखे। Hindu-Muslim मुद्दे पर मुख्यमंत्री का रुख। मुख्यमंत्री ने कहा कि Hindu-Muslim मुद्दा Assam की सबसे बड़ी समस्या है। उन्होंने दावा किया कि कुछ जिलों में, खासकर निचले Assam में, मुस्लिम आबादी में तेजी से वृद्धि हो रही है, जिससे जनसांख्यिकीय संतुलन बिगड़ रहा है। उन्होंने कहा, हम अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं, अब हमें पक्ष लेने की जरूरत है। जनसांख्यिकीय परिवर्तन पर सरकार का रुख। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार मई 2025 तक Assam में जनसांख्यिकीय परिवर्तनों पर एक श्वेत पत्र जारी करेगी। उन्होंने कहा कि यह लोगों को मुस्लिम आबादी में वृद्धि और हिंदू आबादी में कमी के चुनौतियों को समझने में मदद करेगा। उन्होंने दावा किया कि 28,000 मतदान बूथों में से 19,000 में जनसंख्या परिवर्तन हो चुका है। कानून व्यवस्था पर चिंता। मुख्यमंत्री ने कहा कि अगर जनसंख्या वृद्धि को ध्यान में रखा जाए तो अपराध दर में कोई वृद्धि नहीं हुई है। हालांकि उन्होंने कहा कि कुछ घटनाओं ने राज्य में तनाव पैदा कर दिया है, खासकर nagaon में एक 14 वर्षीय लड़की के सामूहिक बलात्कार की घटना के बाद। विपक्ष का रुख। विपक्षी दलों ने मुख्यमंत्री पर एक विशेष समुदाय के खिलाफ नफरत फैलाने का आरोप लगाया है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने ट्वीट किया, Assam के मुख्यमंत्री द्वारा कहा गया यह अस्वीकार्य और निंदनीय है। बीमार दिमाग और बकवास करने की आदत एक जहरीली मिश्रण है। मुख्यमंत्री के बयानों ने Assam में Hindu-Muslim तनाव को और बढ़ा दिया है। विपक्षी दलों ने उनके खिलाफ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुख्यमंत्री पद से हटाने की मांग की है। यह स्थिति न केवल मुस्लिम समुदाय के लिए बल्कि पूरे राज्य के लिए चिंताजनक है, क्योंकि इससे सामाजिक सौहार्द पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है। यह आवश्यक है कि सभी समुदाय एक साथ मिलकर शांति और सामंजस्य बनाए रखें। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो इतना ही है। इसी तरह रोज नए खबरें और नए जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।